संयुक्त सूक्ष्मदर्शी compound microscope, बहुत ही सरल उत्तर सूत्र सहित पूरे चित्र को स्टेप बाय स्टेप समझेंगे और सूत्र निकालेंगे। इससे सरल उत्तर आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगा। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी होता क्या है, compound microscope क्या होता है, तो याद रखिएगा कि यह दो लेंसों के संयोग से बनता है और इसमें बहुत छोटे कणों को भी बहुत स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। तो अब इसमें दो लेंस का कॉम्बिनेशन आपको बनाना है, तो सबसे पहले आप बीचों बीच में एक स्ट्रेट लाइन इस तरीके से खींच लीजिएगा, ये आपकी मुख्य अक्ष हो जाएगी और इस पर आप एक लेंस को रख दीजिएगा। अब ये जो लेंस रहेगा ये आपका अभिदर्शक रहेगा, वस्तु की तरफ जो लेंस रहेगा उसको हम ऑब्जेक्ट लेंस या अभिदर्शक लेंस कहते हैं। तो इसके सामने आप यहां पर एक वस्तु रख देंगे और ये लेंस आपको क्या करना है, चूंकि आप सूक्ष्म कणों को बड़ा करके देखना चाहते हैं तो ये लेंस आपका छोटा रहेगा, दो लेंस रहेंगे टोटल, लेकिन वस्तु की तरफ वाला लेंस छोटा रहेगा क्योंकि आप बहुत छोटे कणों को बड़ा करके देखना चाहते हैं। तो ये आपका, इसको बोलेंगे अभिदर्शक लेंस। तो जो लेंस वस्तु की तरफ होता है उसको हम बोलते हैं अभिदर्शक लेंस और इसको हम ओ से दर्शाएंगे तो ये आपका अभिदर्शक लेंस हो गया और इसके सामने यहां हम वस्तु को रख देंगे तो ये हमारी वस्तु हो गई और वस्तु को हम नाम दे देते हैं ए बी। अब क्या करना है कि जब भी आप किसी वस्तु का प्रतिबिंब लेंस के द्वारा बनाते हैं तो एक प्रकाश की किरण को मुख्य अक्ष के समांतर डालते हैं और फिर उस लेंस के फोकस से निकाल देते हैं, फिर एक अभिदर्शक से होकर सीधी निकाल देते हैं तो आपका प्रतिबिंब तैयार हो जाता है। अब ये अभिदर्शक ओ के लिए वस्तु ए बी हमने ले ली है, तो ये ए बी हमारी क्या हो गई, वस्तु हो गई। तो अब ये देखिए एक प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समांतर लाए आप और मुख्य अक्ष के समांतर लाकर यह क्या किया आपने, ये देखिए तीर का निशान लगा दीजिएगा, अवश्य लगाइएगा तीर के निशान। अब आपकी ये यहां से इस तरीके से फोकस से होकर गुजर गई और ये फोकस किसका है, ओ का फोकस है, इसलिए हम इसको एफ ओ नाम दे देंगे। तो ये हमारी प्रकाश की किरण आ गई और ये आपकी जो है इस पॉइंट को हम एफ ओ नाम देंगे। तो नामकरण आप हाथों हाथ करते चलिएगा ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। एफ ओ क्यों लिखा, क्योंकि ये फोकस तो है, मुख्य अक्ष के समांतर आई तो फोकस से गुजरी, तो फोकस तो हमको इसको लिखना ही है, लेकिन चूंकि ये ओ का फोकस है इसलिए एफ ओ इसको नाम दे दिया। अब एक प्रकाश की किरण बिल्कुल इस ओ से बिल्कुल स्ट्रेट, आपको मालूम है कि जो प्रकाश केंद्र से गुजरती है वो सीधी निकल जाती है, तो सीधी लिया है और यहां इसका ये प्रतिबिंब आपको मिल जाएगा। ये प्रतिबिंब आपका हो गया ए डैश बी डैश, हम इसका प्रतिबिंब बनाएंगे। ये प्रतिबिंब देखिए आपका रेडी हो गया, ये इसकी तुलना में थोड़ा सा बड़ा है और इसको आपने नाम दे दिया ए डैश बी डैश। अब क्या हो रहा है देखिएगा, अब आप ये देख लीजिए कि ये जो दूरियां हैं इनको भी आप आ, लिख लीजिए क्योंकि ये बाद में फिर आपको याद नहीं रहेगी। तो ये ओ से वस्तु की दूरी है, तो इसको हम वस्तु की दूरी को हम यू से दर्शाते हैं और चूंकि ये ओ से दूरी है तो हम इसको कहेंगे यू ओ। देखिए ये यू ओ मैंने लिख लिया, ठीक है, तो ये ओ से दूरी है।
है ना, अभिदृश्यक से दूरी है तो इसको हम यू ओ लिख रहे हैं। वस्तु की दूरी है ना, तो वस्तु की दूरी को किससे दर्शाते हैं, यू से दर्शाते हैं, तो इसको आप यू ओ कर दीजिए क्योंकि ओ से दूरी है। अब ओ क्यों लिखा, क्योंकि यहां पर दो लेंस लगेंगे तो एक ई वाला लेंस भी बाद में आप यहां लगाएंगे, इसलिए आपने इसको यू ओ लिख दिया। अब ये माइनस का चिन्ह क्यों लगाया ये भी मैं बता देता हूं, आप चाहें तो ब्रैकेट में इसको छोटे से ब्रैकेट में माइनस का चिन्ह लगा दीजिएगा। अब माइनस का चिन्ह बच्चों इसलिए लगाया क्योंकि ये आपके इस लेंस के लेफ्ट साइड में है, तो लेफ्ट साइड में जब भी लेंस के लेफ्ट साइड में जिस लेंस से भी आप दूरी नापेंगे चिन्ह परिपाटी में, अगर उसके लेफ्ट में कोई चीज रखी है तो उसको आप माइनस से दर्शाएंगे, तो वस्तु उसके लेफ्ट में है तो ये माइनस हो जाएगा। क्लियर है? और ये वाली दूरी को क्या लिखेंगे, तो ये ओ के लिए प्रतिबिंब बना ए डैश बी डैश, तो इसकी दूरी को तो हम वी लिखेंगे, लेकिन ये राइट साइड में इसलिए इसको हम प्लस का वी लिखेंगे। और वी ओ क्यों लिखेंगे, क्योंकि ये ओ के लिए है। तो ये आप याद रखिएगा कि ये काम आप पहले कर लीजिएगा नेत्रिका को बनाने के पहले, ताकि बाद में आपको दूरियां लिखते समय कोई कंफ्यूजन ना हो। तो दूरियां लिखते समय कंफ्यूजन नहीं हो, इसलिए ध्यान रखना कि ये ओ के लिए प्रतिबिंब की दूरी तो ये वी ओ हो गया, और ये ओ के लिए वस्तु की दूरी तो ये यू ओ हो गया। ये लेफ्ट साइड में इसलिए माइनस और ये राइट साइड में इसलिए प्लस इस लेंस के लिए। ठीक है, अब ये जो आपका प्रतिबिंब बना ए डैश बी डैश, ये किसका प्रतिबिंब है, ए बी का। किसके द्वारा बनाया गया है ये, ओ के द्वारा। अब आपको आप पता है कि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में कितने लेंस लगते हैं, दो लेंस लगते हैं। तो अब हमको अगला लेंस लेना है। ठीक है, अब अगला लेंस आप यहां लेंगे इस जगह, और ये इस लेंस के लिए वस्तु हो जाएगी। मतलब ये वाला जो प्रतिबिंब है ये इस लेंस के लिए किसका काम करेगा, वस्तु का काम करेगा। तो आप यहां पर एक लेंस लगाएंगे, और ये लेंस को हमने क्या नाम दिया था, अभिदृश्यक लेंस, और इधर वाला हमारा जो लेंस रहेगा उसको हम नाम देंगे नेत्रिका लेंस। क्लियर है? तो अब हम चलिए ये नेत्रिका लेंस बना देते हैं। इसको थोड़ा बड़ा बनाया हमने। अब बड़ा क्यों बनाया, क्योंकि हमको तो बड़ा करके देखना है ना उसको, छोटी वस्तु को। तो वस्तु की तरफ छोटा लेंस, हमारी तरफ बड़ा लेंस, ठीक है ना। अब अगर ये दूरदर्शी होता तो इसका उल्टा रहता, लेकिन अभी यहां बड़ा लेंस है। अब ये इसके लिए वस्तु हो गई। तो एक प्रकाश की किरण क्या करेंगे, मुख्य अक्ष के समांतर डालेंगे। इस, इस लेंस का नाम क्या दिया हमने, नेत्रिका लेंस, ठीक है, क्योंकि ये हमारी आंखों की तरफ रहने वाला लेंस है, ये बड़ा करके देखेगा। तो ये आपका हो गया। मैं अभी जो आपसे कह रहा था कि इस नेत्रिका लेंस, तो इसको नाम दे दिया हमने ई, अभिदृश्यक के लिए हमने नाम दिया था ओ। अब आपका क्या हुआ, एक प्रकाश की किरण हम क्या करेंगे, मुख्य अक्ष के समांतर डालेंगे। और अभी देखिए, ये आप एक मजेदार बात यह है कि नेत्रिका लेंस आपने ऐसा लगाया है कि इस नेत्रिका की जो फोकस दूरी है, ये एफ ई, ये फोकस पॉइंट जो इसका है, ये इसके अंदर इसको आपको रखना है, ठीक है। तो यहां जब भी आपका ए डैश बी डैश बने तो इसके इधर एफ ई लिख दीजिएगा, कैपिटल एफ ई, मतलब इसका फोकस यहां है और ये इसकी, इसका प्रकाश केंद्र और प्रकाश केंद्र और फोकस के बीच में हमने इसको रखा है। तो ये आप यहां कहीं भी लिख दीजिएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता इस एफ ई को, इस जगह कहीं पर भी लिख दीजिएगा, पर इससे बाद में लिखिएगा। क्लियर है? अब ये इसके लिए वस्तु हो गई। अब वस्तु हो गई तो क्या होगा, एक प्रकाश की किरण ये इस तरह से जाएगी मुख्य अक्ष के समांतर, और ये इधर एक फोकस से होकर गुजर जाएगी, तो इसको निकाल दीजिएगा। और एक क्या होगा, एक जो है ई की दिशा से सीधे निकल जाएगी। तो ये इसका एफ ई हो गया, कोई काम का नहीं, जरूरत हो तो लिख दीजिएगा एफ ई, इधर इधर और इधर का एफ ई बराबर दूरी पर रखिएगा, और एक आपका यहां बीच में से निकाल दीजिएगा सीधे सीधे। अब इन दोनों को हमको कहां लाना है, ये दोनों आएंगे पीछे की तरफ, और पीछे की तरफ आके यहां कहीं मिलेंगे। ये इधर भी मिल सकते हैं, यहां भी मिल सकते हैं, इसलिए चिंता मत कीजिएगा कि यहां मिला है कि यहां मिला है, कहीं भी मिला दीजिए। चलिए लाइए इनको, पीछे पीछे लाइए, पीछे पीछे लाइए, और पीछे पीछे लाकर इनको मिलाइए। तो बिल्कुल स्केल से स्ट्रेट लाइन करते हुए पीछे लेकर आना है। और यहां से आप इसको देखेंगे तो आप यहां प्रेक्षक हो गए, यहां आपकी आंख बना दीजिएगा, इसको पीछे लाइए, स्केल से खींचते हुए लाइएगा, और ये आपकी वस्तु की दूरी है नेत्रिका के लिए, तो ये आपकी यू ही हो गई, आप बाद में भी लिख सकते हैं, है ना। यू तो लिखते ही है वस्तु की दूरी को, लेकिन ये ई के लिए है तो यू ई, ये यहां ओ के लिए था तो यू ओ लिखा था, और चूंकि ये इसके लेफ्ट साइड में इसलिए माइनस, ये भी इसके लेफ्ट साइड में था इसलिए माइनस लिखा था। तो ये, और वैसे भी आप ध्यान रखिएगा वस्तु की दूरी को तो हमेशा माइनस में ही लिखते हैं क्योंकि वो लेफ्ट साइड में ही रखते हैं। तो ये इसके लिए वस्तु है इसलिए ये यू ई हो गया माइनस का। आप पीछे लाइए, जल्दी से पीछे लाइए, स्ट्रेट लाइन खींच के लाना, डैश डैश करती हुई लाना, और ये आपका प्रतिबिंब बन जाएगा आपका, ये अंतिम प्रतिबिंब हो जाएगा, इसको नाम दे देंगे हम पी क्यू। तो ये आपका पी क्यू जो है इसका अंतिम प्रतिबिंब हो जाएगा। और कैसे बनाया आपने इसको, डैश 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 करते हुए पीछे लाए, इसको भी डैश डैश करते हुए पीछे लाए, और यहां से एक स्ट्रेट लाइन के जरिए इस तरीके से आप प्रतिबिंब बना देना। तो ये अंतिम प्रतिबिंब जो है ये इस मूल वस्तु के सापेक्ष तो उल्टा बनेगा, पर इसके सापेक्ष तो ये सीधा ही है। तो ये इसके प्रकाश केंद्र और फोकस के बीच में ले लिया, और ये यहाँ किरणों को पीछे लाते हुए ये अंतिम प्रतिबिंब पी क्यू आपने बना दिया। तो आपने ये जो बनाया प्रतिबिंब ये स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनेगा, तभी आप इसको अच्छे से देख पाएंगे। तो ये दूरी आपकी हो गई वीई। अब वीई क्यों लिखा, क्योंकि प्रतिबिंब की दूरी है। ई क्यों लिखा, क्योंकि नेत्रिका से है। और बराबर डी क्यों लिखा, क्योंकि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी को हम डी से दर्शाते हैं। अब माइनस क्यों लगाया, क्योंकि ये इसके भी लेफ्ट साइड में ई के, तो ई के तो देखो ई के लिए ये वस्तु है ए डैश बी डैश, ये भी लेफ्ट में है, ये प्रतिबिंब पी क्यू ई के लिए, ये भी लेफ्ट में है, तो ये दोनों दूरियां काई की हो जाएगी माइनस की। तो आपके पास टोटल चार दूरियां आपको चित्र में बनाना है, तीन माइनस की लिखना और एक प्लस की। ये वीओ प्लस का आएगा क्योंकि ये इसके लिए प्रतिबिंब है और वो राइट साइड में है ओ के लिए, ठीक है ना। तो ये आपकी सारी दूरियां हो गई। अब मैं आपको इसमें एंगल भी समझा दूंगा। तो ये अभी तक आपका जो बना हुआ मामला हमने समझा कि ए बी वस्तु है, ए डैश बी डैश जो है ए बी का प्रतिबिंब है और पी क्यू जो है आपका अंतिम प्रतिबिंब है। अब यहां देखना मैं आपको एंगल समझाता हूं। तो मैं एक एंगल आपको समझा रहा हूं, तो वो आप देख लीजिए कि इसमें यहां जो ये बनेगा कोण, ये बीटा बनेगा। ये एक्चुअली क्या है कि ये अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दृष्टिकोण है। अंतिम प्रतिबिंब कौन है, पी क्यू। अब ये आंख पर बना हुआ कोण है, मतलब ई से नापना, तो ये वाला जो एंगल है इस एंगल को हम कहेंगे बीटा। तो ये बीटा जो एंगल बन रहा है ये पी क्यू के द्वारा बनने वाला एंगल है, तो ये इस जगह बन रहा है। तो ये एक्चुअली इस तरीके से आपका जो है ई पी क्यू, ये यहां इस ट्रायंगल में ये बीटा बन रहा है, और यही आपका समरूपता से ये आपका E B dash A dash के लिए भी यही एंगल आपका बनने लग जाएगा या बताने लग जाएंगे। तो ये बीटा आपका यहां बन रहा है। अब अल्फा कहां बनेगा, ये बीटा आपका कौन सा हो गया, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दृष्टिकोण।
अब मैं अल्फा के लिए भी बता देता हूं, फिर मैं फार्मूला पर जाऊंगा। तो पहले मैं अल्फा के लिए भी बता देता हूं अल्फा कहां बनेगा। तो देखिए जब जब वस्तु स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर होती तो कितना कोण बनाती, क्योंकि देखिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर प्रतिबिंब तो इतना बड़ा है और इसका एंगल है बीटा। अगर यहां वस्तु होती तो कितना बनाती, तो वस्तु यहां होती तो ए बी होता है, यहां पे क्या होता ए बी, और ये आपका ई, तो ए बी ई और यहां बनता अल्फा। क्लियर है ना? वो मैं आगे आपको और चित्र के माध्यम से बताता हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। और अब आ, एक बच्चे बच्चे कई बार मुझसे पूछते हैं कि ए बी को कहां रखे सर, यहां तो कुछ लिखा हुआ नहीं रहता, तो ये फोकस से दूर रखना है, तो इसको यहां पर आप एफ ओ भी लिख सकते हैं उतनी दूरी पर जैसा यहां लिखा, अलग इसका कोई काम नहीं है, इस एफ ओ का भी कोई काम नहीं और इस एफ ई का भी कोई काम नहीं रहता, लिखे लिखे ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपका ये वाला जो चित्र है मैंने छोटे रूप में यहां ले लिया है। अब मैं आपके लिए आवर्धन क्षमता का सूत्र स्थापित कर रहा हूं। तो आवर्धन क्षमता है अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दर्शन कोण बटे स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर स्थित वस्तु द्वारा निर्मित दर्शन कोण। दर्शन कोण, दृष्टिकोण, जो भी लिखना चाहें आप। अब अंतिम प्रतिबिंब का निर्मित दर्शन कोण तो बीटा है, तो ये हो गया आपका बीटा। देखिए अंतिम प्रतिबिंब पीक्यू द्वारा बना हुआ कोण तो बीटा ही है ना, तो ये बीटा हो गया। अब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर स्थित वस्तु द्वारा निर्मित दर्शन कोण, तो उसको हमने ले लिया है अल्फा, और हम कहेंगे अल्फा और बीटा बहुत छोटे हो तो ये हो गया टेन बीटा बटे टेन अल्फा। अब आप पूछेंगे साहब अल्फा बना कहां, थोड़ा चित्र में बता दीजिए। तो देखिए ये यहां इस, अगर ये वस्तु ये ए बी जो है, अगर ये स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर होती यहां, तो ये ए बी ई और यहां बनता अल्फा। देखिए इस तरीके से मैंने नीचे एक चित्र बनाकर आपको बता रहा हूं, ये इस तरीके से ये आपका हो गया। देखिए ए बी ई और ये बनता अल्फा। ये देखिए ये यहां देखिए आप, ये ये ए बी यहां आ जाता, ए बी यहां आ जाता तो है ना, अगर वस्तु होती तो, क्योंकि देखिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर प्रतिबिंब इतना बड़ा बना है और वो बीटा कोण पर बना है, तो एंगल में ही हमको मालूम करना है कि वस्तु अगर यहां होती तो कितना एंगल बनता। तो वस्तु यहां होती तो ए बी ई और ये एंगल बनता अल्फा। तो ये मैंने यहां बना के आपको अलग से बता दिया है, क्योंकि वास्तव में तो वस्तु वहां है नहीं, वस्तु तो यहां है। अगर यहां होती तो कितना एंगल बनता, तो ये इस तरह से काल्पनिक चित्र बनाना पड़ेगा। तो ए बी ई और ये एंगल बन गया अल्फा, तो ये ए बी ई और ये एंगल बन गया अल्फा। अब चूंकि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर है तो ये माइनस डी दूरी पर, तो ये डी दूरी पर, ये यहां भी लिखना पड़ेगा, मतलब ये इस जगह है यहां पे ऊपर की तरफ ए बी ई और ये एंगल बन रहा है अल्फा, तो ये ए बी ई और एंगल बन गया अल्फा। अब आपको टेन बीटा और टेन अल्फा के मान रखना है। अब आपको पता है कि टेन थीटा क्या होता है, लंब बटे आधार होता है। बीटा कहां बना हुआ है, देखिए ध्यान से, ये बीटा एंगल कहां बना है, यहां बना है, तो इसमें लंब भुजा कौन हो गई, ए डैश बी डैश, आधार भुजा कौन हो गई, ई बी डैश। फिर से देख लीजिए टेन बीटा के लिए, tan beta A dash B dash लंब और ई बी डैश आधार, हो गया लंब बटे आधार टेन बीटा। अरे इसको आप कहेंगे पी क्यू बटे ई क्यू, और समरूपता से इसको बोल रहे हैं ए डैश बी डैश बटे ई बी डैश। तो टेन बीटा का मान हो गया ए डैश बी डैश बटे ई बी डैश। अब टेन अल्फा कहोगे तो यहां से निकाल लेना, ए बी बटे ई बी, ए बी बटे ई बी, क्योंकि वो अल्फा के लिए भी तो यहां यहीं रहेगी ना, तो यहां रहेगी तो ये ऐसे रहेगी, तो ए बी और ये ई बी, तो ए बी बटे ई बी, तो मान भर दीजिए। तो टेन बीटा का क्या भरा आपने, ए डैश बी डैश बटे ई बी डैश, ये डैश बी डैश बटे ई बी डैश, और अल्फा का आपने भरा ए बी बटे ई बी। अब आप क्या करेंगे बोलिए, अब यहां तो कुछ भी कटने जैसा नहीं है क्योंकि A dash B dash A B के बराबर नहीं है, तो ये भी नहीं कटेगा, और ई बी डैश जो है वो ई बी के बराबर नहीं है, तो ये भी नहीं कटेगा। तो उलट गुणित कर लीजिए, तो ए डैश बी डैश बटे ई बी डैश हो जाएगा, और इसको उलट गुणित कीजिए तो ये हो जाएगा ई बी बटे ए बी। तो ये इस तरीके से आ जाएगा। देखिए ए डैश बी डैश बटे ई बी डैश, ये ए डैश बी डैश बटे ई बी डैश, और ये उलट गुणित करिए तो ये उलट गुणित करने पर बन जाएगा ई बी बटे ए बी, बन गया। अब आप मान भरेंगे, तो मान भरने के लिए दिक्कत है आपके पास में, तो दिक्कत है तो फिर एक काम करिए, इसको आप थोड़ा सा सही करके लिख लीजिए कि ए डैश बी डैश के बटा में ए बी लिख लीजिए और ई बी डैश, ई बी के बटा में ई बी डैश, इस तरीके से। देखिए ये ए बी को यहां खिसका दिया और इस ई बी डैश को यहां खिसका दिया। अब ऐसा क्यों करा मैं बताता हूं आपको। आपको एक्चुअली ई बी और ई बी डैश के मान मालूम है। ये देखिए ये ई बी, ये ई बी का मान मालूम है आपको, ये यहां देखिए ई बी का मान कि ये डी है, ई बी डैश का मान भी यहां देखिए मालूम है आपको, ये यू ई है। तो ये दोनों मान मालूम है, तो इनको जो मालूम मान है उनको यहां रख लीजिए, इनके नहीं मालूम है, ए डैश बी डैश और ए बी के मान नहीं मालूम है, है ना, क्योंकि ये इस तरीके से आ रहा है ए डैश बी डैश और ए बी। तो इस तरीके से आने पर इनको आप कैसे लिखेंगे, आपको जब तक ये इस लाइन पर नहीं होंगे नहीं लिख पाएंगे। तो इसके लिए फिर आप समरूपता की शर्त बनाएंगे। तो समरूपता में आपको क्या करना है कि ए डैश बी डैश और ए बी जहां से भी समरूप बन रहे हो जिस पॉइंट से, वो आप दो त्रिभुज समरूप ले लीजिए। तो देखिए A dash B dash O, ध्यान से देखिएगा, यहां देखिए चित्र में A dash B dash O, ये ए डैश बी डैश, ठीक है। तो आपने देखिए यहां लिया आपने A dash B dash O, ये हो गया, और ए बी ओ, ये दो त्रिभुज देख लीजिए, ये दो दो त्रिभुज समरूप है। तो समरूप है तो लंब बटे लंब बराबर आधार बटे आधार हो जाएगा। तो इसमें देखिए A dash B dash O में देखिए तो ये लंब भुजा हो गई ए डैश बी डैश, इसकी लंब भुजा हो गई ए बी, और आधार में देखिए इसका आधार हो गया ओ बी डैश और इसका आधार हो गया ओ बी। तो आप लिख देंगे ए डैश बी डैश बटे ए बी बराबर ओ बी डैश बटे ओ बी। तो ये समरूपता में आ जाएगा। ओ से बनाना समरूप, तो इसकी लंब भुजा ए डैश बी डैश, इसकी लंब भुजा ए बी, इसकी आधार भुजा ओ बी डैश, इसकी आधार भुजा ओ बी। तो ए डैश बी डैश बटे ए बी का मान हो जाएगा <coughs> ओ बी डैश बटे ओ बी। तो ये ओ बी डैश बटे ओ बी आप यहां रख दीजिएगा। क्लियर है? तो ये समरूपता की शर्त से आपने ये लंब भुजाओं को आधार भुजाओं में कन्वर्ट कर लिया और ये मान आप समीकरण नंबर एक में रख दीजिए। तो ऊपर देखिए यहां पर इस जगह तो समीकरण एक का जो आपका ये रूप है इसमें ओ बी डैश बटे ओ बी हो जाएगा और गुणित ई बी बटे ई बी डैश। अब आपके पास ये चारों मान है, देखिए मैं आपको बताता हूं कहां है। ओ बी डैश कहां है? ओ बी डैश, ये ओ बी डैश, ये आप पहले ही लिख चुके थे प्लस का वी ओ है ना, तो प्लस का वी ओ ये ओ बी डैश का मान हो गया। ओ बी, ये ओ बी ये हो रहा, माइनस का यू ओ, इसीलिए मैंने पहले आपको मान लिखवा दिए थे। तो प्लस का यू ओ माइनस का यू ओ है ना, और ई बी चिन्ह परिपाटी सहित मान रखना है आपको, तो प्लस का वीओ माइनस का यूओ, और ईबी का मान तो ईबी आपका है माइनस का डी, ये यहाँ देखिए नीचे, और उसके बाद में है ईबी डैश, तो ईबी डैश ये और आपका माइनस का यूई। तो जब आप चारों मान को एक बार आप पहले चित्र में लिख चुके होंगे तो यहाँ आपको लिखना बहुत आसान हो जाएगा। और इसमें याद रखना तीन मान माइनस के और एक मान प्लस का रहेगा, तो चूँकि तीन मान माइनस के तो दो माइनस तो कट जाएँगे और एक माइनस बच जाएगा, तो उसको आप आगे लिख लीजिएगा। तो m is equal to हो जाएगा minus V O upon U O गुणित डी अपान यू ई. ये आपकी समीकरण नंबर दो हो गई और ये आवर्धन क्षमता का आपका सूत्र भी हो गया। अगर कंडीशन नहीं लगाना हो तो यही फाइनल सूत्र है, आपका आंसर है, लेकिन अगर कंडीशन पे जाएगा तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो minus V O upon U O गुणित डी अपान यू ई. अब शर्त लगाएँगे हम, अब शर्त क्या देखिएगा, ये यहाँ आ गए हम minus V O upon U O गुणित डी अपान यू ई. शर्त यह है कि जो इस चित्र में बनी हुई वो शर्त कि अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, तो ये आपकी शर्त हो गई कि जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने तो चित्र यही रहेगा आपका उसका, है ना, आपका चित्र यही रहेगा, अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि का चित्र यही रहेगा। अब इसमें क्या है कि ये यहाँ पर आपको क्या करना है, फोकस दूरी के पदों में सूत्र को लेकर जाना पड़ेगा, एम के सूत्र को। तो फिर आपको फोकस दूरी के पदों में सूत्र ले जाना है, तो लेंस सूत्र लगाइए फोकस दूरी का, one upon F is equal to one upon V minus one upon U. कई बार बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर ये लिखते क्यों हैं, क्या जरूरत है इसको यहाँ लिखने की लेंस सूत्र को, तो मैं उनको बताता हूँ कि आवर्धन क्षमता को फोकस दूरी में ले जाना है, तो फिर उसके लिए आपको यू वी के साथ एफ के जो रिलेशन का सूत्र है वो लेना पड़ेगा। तो यहाँ आप लेंस सूत्र लेंगे one upon F is equal to one upon V minus one upon U. अब आप वैल्यू पुट कर दीजिए नेत्रिका के लिए, याद रखिएगा क्या लिखेंगे नेत्रिका के लिए, तो नेत्रिका के लिए फोकस दूरी को एफ ही लिख दीजिए। नेत्रिका के लिए अब मतलब इसके लिए, अब इसके लिए वस्तु की दूरी कौन है, यू ई, तो ये यू की जगह यू ई लिखेंगे, काई का यू ई माइनस का। इसके लिए प्रतिबिंब कौन है, तो प्रतिबिंब की दूरी कौन है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी मतलब डी है। ई के लिए देखना है, ई के लिए ये वस्तु यू ई, ये प्रतिबिंब, ये वी और ये डी दूरी पर है, लेकिन दोनों के चिन्ह क्या है, माइनस के, तो ये प्रतिबिंब की दूरी को माइनस डी, वस्तु की दूरी को माइनस you ई और फोकस दूरी का आपका हो गया एफ ई, है ना, उत्तल लेंस की फोकस दूरी है तो धनात्मक होती है। अब आपका क्या हो गया, देखिए ये दो माइनस इकट्ठे हुए तो इसको आप प्लस कर दीजिए, तो ये बन जाएगा one upon F is equal to, यहाँ ऊपर देखिए one upon F is equal to minus one upon D plus one upon U E, ठीक है। अब आपका वन अपान यू ई को रोक लीजिए, तो ये वन अपान यू ई आपने रोका तो ये हो गया one upon F E plus one upon D. अब एक मजेदार बात देखिए, आपको यहाँ पर ये डी अपान यू ई चाहिए और आपके पास है वन अपान यू ई, आपने इसीलिए तो रोका उसको ताकि आप डी अपान यू ई का मान, अ, यहाँ रख सकें। तो यहाँ आपके पास वन अपान यू ई है, तो हम एक काम करते हैं, इसमें क्या करते हैं, डी का गुणा कर देते हैं इस पूरी समीकरण में, तो ये डी अपान यू ई बन जाएगा और उसका मान हम यहाँ रख देंगे। तो डी का इस पूरी समीकरण में गुणा करिए दोनों पक्षों में, तो डी का गुणा करेंगे तो देखिए क्या बन जाएगा, डी का गुणा करके देखते हैं, तो डी का गुणा करा तो ये बन गया D upon F E plus D upon D is equal to D upon U E. देखिए डी का गुणा यहाँ, यहाँ और यहाँ, अब ये कट के एक हो जाएगा, तो ये बन जाएगा D upon F E plus one है ना, D upon F E plus one is equal to हो जाएगा डी अपान यू ई। तो डी अपान यू ई का मान आ जाएगा one plus D upon F E. देखो फिर से one plus D upon F E, ये वन हो गया और ये plus D upon F E, और ये किसका मान आ गया डी अपान यू ई का, ये मान उठा के आप यहाँ पटक दीजिए तो आपका आवर्धन क्षमता का सूत्र फोकस दूरी के पदों में आ जाएगा। तो ये समीकरण तीन से डी अपान यू ई का मान, यहाँ लक्ष्य रखिएगा कि डी अपान यू ई का मान लिखना है, निकालना है, और ये निकाल लीजिएगा और निकाल कर फिर आप यहाँ रख दीजिएगा। तो ये मान जब आप यहाँ रख देंगे तो एम का आपके पास सूत्र आ जाएगा समीकरण दो में मान रखने पर minus V O upon U O into one plus D upon F E, ये आपका फाइनल फार्मूला आ जाएगा इसका कि जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने। अब अगर वो कहे कि प्रतिबिंब अनंत पर बने तो इसका मतलब ये मिलना नहीं चाहिए, ये नहीं मिलना चाहिए, मतलब ए डैश बी डैश ये एफ ई पर रहेगा यहाँ, मतलब यू ई की जगह क्या हो जाएगा, एफ ई हो जाएगा। तो ये वस्तु जब आप प्रतिबिंब को यहां बना देंगे ए डैश बी डैश को तो फिर ये एफ ई हो जाएगी दूरी और ये नहीं मिलेगा। तो सेकंड केस आप बना सकते हैं कि जब अंतिम प्रतिबिंब आपका अनंत पर बने तो फिर यूई की जगह आपको क्या लिखना है, एफ ई लिखना है, और यूई की जगह जब आपको एफ ई लिखना है तो इस फार्मूला में डायरेक्ट ही आप यूई की जगह एफ ई लिख दीजिएगा, तो आवर्धन क्षमता और फोकस दूरी का डायरेक्ट फार्मूला आ जाएगा। तो अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने तो वस्तु का होना चाहिए फोकस पर, तो यूई is equal to क्या लिख देना, एफ ई। तो ये एम का सूत्र लिख दीजिए minus V O upon U O, समीकरण दो से डायरेक्ट मान भर के minus V O upon U O into D upon F E. देखिए यूई की जगह एफ ई लिख दिया तो ये आपका अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने ये वाला फार्मूला भी आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से आप बहुत सिंपल तरीके से आपने ये सारे फार्मूलाज निकाल लिए, आप चित्र भी बनाना सीख गए स्टेप बाय स्टेप जैसे मैंने बताया आपको एग्जाम में वैसे ही करना है, तो आपको पूरे मार्क्स भी मिलेंगे और पूरी समझ भी बनेगी। अगर आप सिंपल माइक्रोस्कोप देखना चाहते हैं, सरल सूक्ष्मदर्शी देखना चाहते हैं, खगोलीय दूरदर्शी देखना चाहते हैं या इस पर आंकिक प्रश्न देखना चाहते हैं तो आप चैनल पर जाइए, वहां सारे आपको मिलेंगे। और हाँ, मैं एक काम और करता हूं, मैं इसी प्रश्न के अंदर आपको बीच-बीच में और लास्ट में जब लास्ट सीन आप देखेंगे या अभी आप देख रहे होंगे तब मैं उनकी लिंक भी आपको इसको भेज दूंगा और डिस्क्रिप्शन के अंदर इस पूरे चैप्टर की लिंक भी आपको भेज दूंगा। आपको जो प्रश्न चाहिए 12th physics का वो भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भेज रहा हूं। तो डिस्क्रिप्शन देखिए, 12th physics के सारे 300 वीडियो और उसके साथ में लेंस और मिरर और इसके संबंध में सारे वीडियोज आप डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए। धन्यवाद।